श्बलन श्रीराम लला विराजमान के दर्बार में प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी समुचे राश्ट की ओर से राश्ट कल्ल्यान की कल्ब कामना कर रहे हैं हमारी ही संस्कृती है जोकि वसुधैлуш को कुटंबकम कहती है हमारी ही संस्कृती है जो सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया का मंत्र जबती है हमारी ही संस्कृती है जो कि धर्म की जै हो अधर्म का नाश हो इसकी कामना करती है हमारी ही संस्कृती है जो विश्व के कल्यान की प्रार्थना करती है पुधान मंत्री नरेंद्र मोदी श्री राम लला विराजमान के दरवार में दीप प्रज्वलित करके आराधना कर रहे हैं और एक अलक भी जगाई हुन्होंने इस दीप के माध्यम से आप समझ सकते हैं एक अलक है जो जागी है समुचे राष्ट में राष्ट निर्मार की एक अलक जागी है आत्म निर्भर भारत के निर्मार की एक अलक जागी है जगद गुरु भारत की संकल्पना को साकार करने की और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उसी अप्रतिम दीप का प्रभजलन करके अपनी संकल्प को सिद्धि के लिए उसे और द्रड़ता और विश्वास प्रधान करने के लिए राष्ट की तरप से कामना करने के लिए पूजा अर्चना करने के लिए इस समय प्रस्तुत हैं भगवान शिरी रामलला विराजमान के दरबार में। भगवान शिरी रामला विराजमान के दरबार में। भगवान शिरी रामलला विराजमान के दरबार में पहुचे हैं। भगवान शिरी रामलला विराजमान की परिक्रमा कर रहे हैं। प्रदक्षना कर रहे हैं। कि अपिस्वर्णमई लंका मेना लक्षमण रोचते जननी जन्मभूमिश स्वर्गादपी गरीयसी जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है और इसके लिए समर्पित तन्मन और प्राण है इसी भावना को आत्मसाथ करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी पहुचे हैं भगवान श्री राम के श्री राम लला वीराजमान के दरवार में आराधना की है रामचरित मानस में गोस्वामि तुलसीदास जी ने उन्होंने कहा कि राष्टमंगल की कामना, विश्व कल्यान की कामना, जगत गुरु भारत की संकल्पना को साकार करने की संकल्प की सिद्ध के द्रणता और विश्वास को और प्रगल और प्रगाण करने के लिए प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी पहुचे हैं, शिरी रामलला विराजमान के दर्बार में उत्तरप्रदेश के राज्येपाल आनंदी बेन पटेल इस समय श्रीराम लला विराजमान का पूज़न, अर्चन और आर्थी करते हुए और इस समय सहगामी हैं, सहचर हैं, उत्तरप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधित्यनाथ प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के साथ ह जो कि भारत भारतियता के ध्वजवाहक हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी जो कि सनातन संस्कृती के संक्रानतिकाल के अग्रदूत हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी जो कि नर और नारायन दोनों की सेवा में अहरनिश प्राण प्रल से जुटे हुए हैं, प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी पहुंचे हैं आराधना करने के लिए वन्दना करने के लिए शरीरामलला विराजमान के दरवार में कहा गया है स्वर्ण मई लंकान मिले मा आवध पुरी की धूल मिले सोने में काटे चुभते हैं मिट्टी में हैं फूल खिले जब ये भावना होती है जब ये तपश्यर्या होती है जब ये संकल्प होता है तभी ऐसे राष्ट पूरुशों का निर्माड होता है जिन्होंने आजीवन इस मंत्र का जाप किया कि इंद्रासन वईभव नहीं प्यारा माता की गोदी प्यारी नमो नमो जगजननी माता कणकण परसुत बलिहारी पुष्पो की स्षयान मिले मा कदम कदम पर शूल मिले सोने में काटे चुभते हैं मिट्टी में हैं फूल खिले स्वरण मै लंकान मिले मा अवधपूरी की धूल मिले मर्यादा पुरशोत्तम भगवान श्रीराम ने अवधपूरी की धूल को स्वरण के सुखों से भी ज़्यादा श्रेयस करमाना और साथी साथ मर्यादा पुरशोत्तम भगवान श्रीराम नकिवल सनातन संस्कृती के बलकि विश्व की अनेक संस्कृतियों के बीच में भी रामसेतु कारे करते हैं क्योंकि तब जबकि पश्चिम की संस्कृतियां वनों में रहकर आदिमानों जैसी जिंदगी जीती थी तब हमारे गंगा और यमुना के तटो पर सामगान का हमने उद्गोश किया था कहा गया है जब पश्चिम ने वनफल खाकर छाल पहन कर लाज बचाई तब भारत में सामगान का स्वारगिक स्वरथा दिया सुनाई सही बात यह है कि सनातन संस्कृती नहीं पूरे विश्व को ज्यान दिया सनातन संस्कृती नहीं पूरे विश्व को अर्थ धर्म मोक्ष की राह दिखाई और आज उसी अवधपूरी में प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी करोडो करोडो भारतवासियों की तरफ से प्रधा अंजली अर्पित की है और इसके बाद वो कार्यांजली जो राष्ट द्वारा अर्पित की जा रही है भगवान श्रीराम के दिव भव मंदिर के निर्माड की जो हर दिश प्रक्रिया पांच अगस्त सन 2020 से जारी है और जिसका सोभागी जहां भूमी पूजन करने का सोभाग प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को मिला आज उस स्वपन के साकार होते हुए एक स्वपन द्रस्टा उस स्वपन को साकार करने के देखने के लिए जा रहा है कि किस तरीके से जो सपना पांच शताब्दियों से अनेकों पीड़ियों ने देखी अब वो सपना साकार हो रहा ह पांच अगस संदो 2020 को भूमी पूजन का गवरोव और श्रेव ही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को मिला, तो अब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, उत्तर परदेश की राजयपाल, आनंधी बेन पटेल, और मुक्य मंत्री योगी आधित्तेनाद के साथ इस समय जा रहे उसके साक्षी बनने के लिए और निश्चित तोर से ऐसा सपना जो पांच वर्षों से पांच शताबदियों से अनेका नेक पीडियों ने देखी भारत भारतियता के एक एक व्यक्ति ने देखी और जिसके लिए अनेको हुतात्माओं ने अनेको पुणे आत्माओं ने अपन आयोध्या की महिमा और गरिमा की अनुरूप किया जा रहा निर्माड है ये केवल मंदिर ही नहीं है भारत भारतियता का प्रतीक है ये केवल एक मंदिर ही नहीं है समूचे विश्व को सनातन संस्कृती और भारत भारतियता की तरफ से दिया जा रहा अनुपम उतहार है और उ उसी का साक्षात करने के लिए उसी के साक्षी बनने के लिए प्रधानमंत्री नरिंद्रवोदी इस समय पहुचे हैं भगवान शिरीराम लला विराजमान के मंदिर के परिसर में जहां पर जन्मुस्थान पर दिव्व भव्व नव्व मंदिर का निर्माण हो रहा है। कोट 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 काल्पों तक भी बखाना नहीं जा सकता, और ये भगवान श्रीराम को दौरा प्रदत किया गया, निमित किया गया वो हकार्य है, जिसकी प्रतिपूर्ति प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, इस समय श्रीराम जन्म भूमितीर्थ क्षेत्र के परदान बूम्तिर्थिक्षेत्र के पदाधिकारी और साथी साथ इस पूरे सपने को साकार करने में जुटे हुए हमारे कर्मवीर, हमारे श्रमजीवियों के प्रतिनी और साथी साथ अब आप देख रहे हैं ये प्रधान मंतरी नरेंद्र बोदी सोपान के वो लही चड़ र पांच शताब्दियों के महायग्य की जो पूरडा हुती के रूप में है उसका सोपान चड़ रहे हैं और ये सोपान है राष्ट निर्माड का, ये सोपान है निश्चित तोर से सनातन संस्कृती के पुनरस्थापना का और ये सोपान है सनातन संस्कृती के संक्रान तिकाल के समवाह के रूप में प्रधानमंत्री द्वारा किये जा रहे नर और नारायन को अरपित किये जा रहे एक एक कार्य को अब प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी पहुचे हैं उस दिव्व भव नव्व मंदिर का साक्षात करने के लिए साक्षी बनने के लिए जिसके भूमी प श्री चमपत राय जो कि श्री राम जन्म भूवी तीर्थिक्षेत्र के महासच्यों हैं उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदी बेन पटेल और साथी साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और इस पूरे कारे को साकार करने के लिए धरातल पर उत इंकारी दे रहे हैं कि किस तरीके से ये मंदिर साकार रूप ले रहा है किस तरीके से ये मंदिर साक्षात स्वरूप ले रहा है इस मंदिर की अगर विशिष्टता की बात करें ये मंदिर बेहद विशिष्ट है और ये मंदिर काल के कपाल पर अमिट हस्ताक्षर है तक्रीबन 350 मीटर गुड़े 250 मीटर यानि कि 350 मीटर लंबा और 250 मीटर चोड़ा और 161 मीटर माफ करिएगा 350 फीट और 250 फीट और 161 फीट उचा भगवान का ये शिखर होगा जो कि इतिहास में ताल के कपाल पर अमिट हस्ताक्षर के रूप में होगा जो कि सानातन संस्कृति के दिवस्तंभ के रूप में होगा और इस नम्मक मंदिर निर्माल की जो प्रक्रिया रही ये बेहत गहन शोध और वय्यानिक परामर्श के बाद शुरू हुई CBRI, अनेक IITS और साथी साथ भवन निर्मालत संस्था के जो विशेसक ये कमपनिया हैं उन्होंने अपने विशत परामर्श के बाद जिस रूप रेखा को तयार किया वो रूप रेखा अब साकार रूप ले रही है इस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गर्भगरी के पहले इस्थित मंदिर के नाटेगरी के क्षेतर में हैं नाटेगरी क्षेतर के बाद गोडगरी क्षेतर है जहां से सब लोग इस मंदिर में भगवान श्रीरामलला विराजमान के दर्शन करेंगे और एक छोटी सी प्रदर्शनी जो की कारेदाई संस्थाओं द्वारा लगाई गई है उसका अवलोकन करने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुचे हैं दर्शकों को ये बताना जरूरी है कि जब इस धारा धाम पर इस स्थान पर मंदर निर्माड की प्रक्रिया शुरू हुई तो ये माना गया कि शताबदियों पहले यहीं से कभी मासरियों की धारा बहा करती थी तो ऐसे में ये चुनोती आई कि मंदर ऐसा निर्माड हो जो समय कि शिला परमिठ हिस्ताक्षर हो साथिसाथ हजार वर्षों तक ये अपनी पूर्व सररचना में रहे तो नीचे से जल की धारा कभी शताब्दियो वर्षपूर्व होने की वज़े से इस मंदिर को ऐसा आधार और आकार दिया जा रहा है जो कि अभेद्य है और करीब हजार वर्षों तक ये सनातन संस्कृति के दिव्यस्तंभ के रूप में स्थापित रहेगा इसके लिए तकरीबन बीस लाक दस हजार घन मीटर इस खेतर से पूरा रेत निकाला गया और ये पूरा का पूरा खेतर जो था चार सो फीट चोड़ा तीन सो पचास फीट लंबा और पचपन फीट गहरा था पचपन फीट गहरे नीचे तक जाकर खुदाई करने के बाद दो लाक दस हजार घन मीटर रेत यहां से निकाला गया और उसके बाद इस पूरे के पूरे क्शेतर को IIT और CBRI दवारा जो विशेस Royal Compact Concrete जो की Rural Compact Concrete है उसको बनाया गया विशेस Concrete बनाया गया और उसको तकरीबन एक एक फीट के लेयर में उसको तब्दील किया गया एक फीट का लेयर डबा कर उसे एक इंच में परिवर्थित किया जाता था और ऐसे ऐसे तकरीबन 48 अस्तर यानि लेयर यहां पर हुए और 480 इंचस से जादा यानि की तकरीबन 40 फीट से जादा गहरा एक ऐसा आधार तयार हुआ जो की एक फीट को दबा कर एक इंच में परिवर्थित किया गया है इतना वो कॉमपैक्ट किया गया है जिससे कि मंदिर की जो आधार शिला रहे वो राष्ट के बुनियात की तरह मजबूत हो हमारे संकल्प की तरह वो मजबूत हो और उसके बाद इस पर दिव भव मंदिर के निर्माड की प्रक्रिया शुरू की गई गर्भगरी का जो खेतर है जहाँ अभी प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी अपसे कुछ देर बाद इस प्रदर्शनी के अवलोकन के बाद जाएंगे वहाँ इसकी गहराई 6 फीट और नीचे तक की गई यानि कि तकरीबन 55 फीट से जादा और 6 फीट अधिक्तम यानि 61 फीट से जादा RCC की ढलाई वहाँ पर करके और उसके बाद मंदिर के निर्माड की प्रक्रिया शुरू की गई और मंदिर निर्माड में जो कारेदाई संस्थाएं उसके प्रतिनिधि समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक-एक कारे की जानकारी दे रहे हैं और बता रहे हैं कि कैसे इस मंदिर को काल जैई स्वरूप दिया जा रहा है कैसे इस मंदिर को समय की शिला पर अमिट हस्ताक्षर बनाया जा रहा है और कैसे इस मंदिर को सनातन संस्कृति का दिव्व भव नव्व प्रकाश स्तंभ के रूप में रूपांतरित किया जा रहा है वास्तों में ये कैसे सपने का साकार होना है जिसके लिए पांच शताब्दियों से इस चले हुए महायग्य में अनेक हुतात्माओं ने इस महायग्य में अपना जीवन होम कर दिया जो वास्तों में एक सपने के साकार होने जैसा है मंदिर निर्माण की इस पूरे क्षेतर की अगर बात करें तो इस पूरे 61 फीट के आर सी सी के ढलाई के बाद इस मंदिर क्षेतर में पांच फीट का दो लेयर्स है और ऐसे ग्रेनाइट के प्लिंथ बनाये गए हैं जिस अभी जो सीडिया चलकर प्रधानमंतरी नरेंदर वो दिया है वो उचाई उन्हें प्लिंथ की है और ये तक्रीबन 5.5 गुड़े 3.5 गुड़े 2.5 फीट यानि इनका वजन तक्रीबन एक एक पत्थर का वजन 3.5 टन से ज़ादा है और इन पत्थरों को आपस में फसा कर जो की प्राचीन काल के मंदिर के निर्माण में जो तक प्लिंथ है और उसके उपर फिर भव्य दिव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है यानि कि तक्रीबन 61 फीट का आधार स्थम्भ जी कॉंक्रीट का RCC और उसके उपर 21 फिट की उचाई का प्लिंथ और फिर उस प्लिंथ के उपर इस समय उस आधार के उपर इस समय प्रधान मं पत्थर लाल बलुवा पत्थर हैं जो कि राजस्थान के भरत पुर जिले के बयाना से लाए जाते हैं और इस समय कारदाई संस्थाओं के प्रत्मिदी प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को विस्तार से बता रहे हैं कि कैसे इस मंदिर को समय के शिला पर अमिट हस्ताक्षर के रूप में इतिहास में एकामर गाथा के रूप में सनातन संस्कृति के प्रकाश तंभ के रूप में और साथी साथ भारतियता भारत और भारतियता के गौरों के रूप में स्थाफित किया जा रहा है और सही मायने में ये कार्यांजली है शद्धांजली है ऐसे अनेक वीर हु प्राचीन काल्वे मंदिरों में पत्थरों को आपस में दूसरे पत्थरों को जोडने के लिए बीच में एक वृत्त बना कर और पत्थरों से ही उनको जोड़ दिया जाता है कहीं भी इस पूरे मंदिर में सीमेंट का इस्तिमाल नहीं हो रहा है और पत्थरों को पत्थरों से ही जोड़ा जा रहा है आप देख सकते हैं कि किस तरीके से उस छोटे से पत्थर में दूसरे शिलाखंड को फसाया गया है और इसका सबसे बड़ा लाब यह होता है कि भूकम पाने की कैसी भी इस्थिती में किसी भी कमपन और दोलन की इस्थिती में ये पत्थर एक दूसरे से हटते नहीं है और जो निर्माड कारे है वो अहरनिश और निरंतर चिरस्थाई रूप में विद्यमान रहता है ऐसे मंदिरों का निर्माड ऐसी तकनीक का निर्माड सताब् पहले दक्षन भारत के मंदिरों में विशद रूप से की गई और जिससे पत्थरों को पत्थरों से ही जोड़ा गया है और जिसमें कॉंक्रीट या लोहे का कहीं भी किसी तरीके का इस्तेमाल नहीं किया गया है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी किस तरीके से दिव, भव, नव, सनात्रों को पत्थरों से ही जोड़ा गया है। अगर देखें तो आधुनिक अयोध्या, अलवकिक अयोध्या, आध्यात्मिक अयोध्या, इसके भी निर्माल की प्रक्रिया सतत जारी है, अहरनिश जारी है। अयोध्या की आत्मा को समेट कर, मूल आत्मा को सजो कर, आधुनिकता के कलेवर में, शिर पुरातन नित नूतन अयोध्या के निर्माल का कारे जारी है। और ये कैसा निर्माल का कारे है, ये कैसा कायांतरन का कारे है, ये कैसा रूपांतरन का कारे है, जो आयोध्या की गरिमा और महिमा के अनुरूप हो रहा है। प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी इस समय अवलोकन कर रहे हैं, समूचे मंदिर परिसर का, समूचे हो रहे निर्माल कारियों का, अभी जहां प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी हैं, इस से आगे गर्वगरे का वक्षेत्र है, जहां पर भगवान शिरिराम लला विराजमान हों लिए एक ऐसा बलिदान का स्थान है जिसके लिए भारत भारती है था और सनातन संस्कृति ने अपने गुलामी के जंजीरों को तोड़ते हुए गुलामी के प्रतीकोत को तोड़ते हुए अपनी सनातन संस्कृति की पुनरस्थापना की इस समय प्रधान मंतरी नरेंद्र बो बताना आवश्यक है क्योंकि इस तरीके के जो भी विशद दिव्व भव निर्माड होते हैं चाहे वो केदारपुरी का निर्माड हो चाहे वो काशिकारी रोर के विश्वनात काशिदाम का निर्माड हो या फिर भगवान शिर्दाम के दिव्व भव मंदिर का निर्माड हो प्रधानमंत्री कार्याले द्वारा इन सभी निर्मार कार्यों की विशद समिक्षा की जाती है और दिशा निर्देश जारी किये जाते हैं जिससे कि इस मंदिर को आध्यात्मिक्ता के अनुसार साथ, आध्यात्मिक्ता के साथ साथ, आधुनिक्ता के स्तंभ के रूप में भी स्थापित किया जा सके ये मंदिर परिसर के बाद तकरीबन पचीस फीट बाद ये मंदिर का मुख्य ख्षेतर है जहां पर इस समय प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी है और प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी इस समय अग्रिसर हो रहे हैं भगवान शरीराम लला विराजमान के भावी मंदिर के गर्वग्रे की तरफ परंपरा के अनुसार श्रद्धा के अनुसार वो इस समय प्रधान मंत्री नरिंद्रमोदी पहुच रहे हैं गर्वग्रे की तरफ हस्त प्रक्षालन और अपनी पादुका को से निवृति पाने के बाद इस समय एक बार फिर भावी दि गर्भगरे की तरफ अग्रसर हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और ये पूरा का पूरा जो मन्दिर है वो बंशी पहाडपुर के गुलाबी लाल भलुआ पत्थरों द्वारा निर्मित किया जाएगा तो गर्भगरे का जो निर्माड है वो सफेज संग मर्बर द्वारा किया जाएगा और गर्वग्रे के जो स्तंब हैं जो गर्वग्रे के जो पिलर्स हैं जो गर्वग्रे का जो स्वरूप है वो बेहत विशिष्ट है और साथी साथ इसके पीछे का जो खेत्र है दर्शनार्थी श्रधालू रामभग्त वहां से भगवान श्री रामलला विराज प्रदान मंत्री का रहा दोरा समय बद्ध तरीके से किया गया और जो भी इस समय आप देख रहे हैं कि जो मंदिरों के स्तंभ हैं जो मंदिरों के स्वरूप हैं जो उन पर पच्ची कारी और जिस तरीके का शिल्पा और विन्यास किया जा रहा है वो भी बेहदाद भूत है और यह मंदिर जो कि अभी जहां पर आप प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी को देख रहे हैं यहां से 161 फीट उचा गर्वगरे का शिखर होगा जो कि प्रकाश स्तंभ होगा सनातन संस्कृतित और भारत भारतियता का शिरी राम जन्मभूमितीर्थिक्षेतर के महासच्यू शिरी चमपतराय दीप प्रद्ज्वलित करके प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर भगवान शिरी राम लला विराजमान की आराधना कर देख पहुचे हैं प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी सौभाग शाली हैं क्योंकि भूमी पूजन का भी उन्हें सौभाग मिला और इस दिव भव मंदिर का साक्षात दर्शन करने पहुचे हैं कि किस तरीके से संकल्प की सिध्य हो रही है और किस तरीके से इस समय भव राष्ट निर्मार के साथ भव मंदिर निर्मार की विपरकिया जारी है शुभम करोति कल्याडम आरोग्यम धन संपदा शत्र बुद्धि विनाशाय दीप जोती नमोस्तुते दीपक हमारी संस्कृती का ऐसा प्रतीक है जो तिमिर को समाप्त करता है अन्धकार को समाप्त करता है और ज्ञान का प्रकाश समूची दुनिया में जिस तरह से भारत में फैलाया है तो उसी तरीके से हमारी सनातन संस्कृती में दीप का विशेस महत्व है प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी ने दीप प्रध्युलित करके आठ छोटी दीपाउली के आउसर पर भगवान श्री रामला विराजमान के दिव्व भव्व नव्व धाम के निर्माड के गर्वग्री में उन्होंने पूजा अर्चना भी की समुचे राष्ट की तरफ से उन्होंने पूजा अर्चना की और साथ ही साथ उन्होंने राष्ट निर्माड की कामना की प्रधान मुंत्री नरेंद्र मोदी जब राष्ट निर्माड की कामना करते हैं तो वो समुचे राष्ट का हवान करते हैं युवाओं का हवान करते हैं श्रम जीवियों का हवान करते हैं कर्म जीवियों का हवान करते हैं कि लोग राष्ट निर्मार में जूटे शत शत दीप इकठे होंगे अपनी अपनी चमक लिए आपने अपने त्याग तपस्या श्रम सैयम की दमक लिए निश्य तोर से एक दीप जलाने की परपरा एक व्यक्ति द्वारा की जाए और अगर इसी परपरा को हर व्यक्ति द्वारा बढ़ाया जाए तो कहीं भी अधेरा नहीं रहे, कहीं भी तिमिर न रहे, कहीं भी अंधकार न रहे और जो हमने संकल्पना जो हमारा मंत्र है कि अस्तो मा सद गमें, तमसो मा ज्योतिर गमें, मृत्यो और मा अम्रितम गमें यानि कि हम असत से सत की ओर चले और मिर्तु से अमर्ता की ओर चले अग्यानता से ग्यान की ओर चले और सबसे बड़ी बात ये कि हम राष्ट निर्माण में प्राण प्रण से जुट जाएं प्रण मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ इस समय श्रीराम जन्व भूमिक शेत्र के पदाधिकारी महासच्यू मंदिर निर्मार समित के अध्यक्ष उत्रप्रदेश के मुख्य मंत्री योग्यादित्यनाथ राजयपाल आनंदी बेन पटेल इस समय सहचर के रूप में हैं और इस समय प्रण मंत्री नरेंद्र मोदी देख रहे हैं कि किस तरीके से पांच शताब्दियों के महायग्य का फली भूत हो रहा है वो सपना वो सपना साकार हो रहा है जो पांच शताब्दियों से अलग-अलग पीडियों ने भगवान शरी राम के दिव्व जन्मस्थान पर मंदिर निर्मार की कामना की थी और वो कामना फली भूत हुई है हमारी संस्कृती शरीर को ही मंदिर मानती है हमारी संस्कृती विश्व को मंदिर मानती है हमारी संस्कृती देश को मंदिर मानती है हमारी संस्कृति व्यक्ति को मंदिर मानती है, हमारी संस्कृति देश की माटी को चंदन मानती है, हमारी ही संस्कृति कहती है, चंदन है इस देश की माटी, तपो भू में हर ग्राम है, हर बाला देवी की प्रतिमा, बच्चा बच्चा राम है यानि कि चंदन है इस देश की माटी हर बाला देवी की प्रतिमा बच्चा बच्चा राम है हर शरीर मंदिर सा पावन हर मानो उपकारी है जहां सिंह बन गए खिलोने गाय जहामा प्यारी है जहां सवेरा शंख बजाता लोरी गाती शाम है हर बाला देवी की प्रतिमा बच्चा बच्चा राम है जहां कर्म से भाग्य बदलता श्रम निष्ठा कल्याणी है त्याग और तपकी गाथाएं गाती कभी की वाणी है ग्यान जहां का गंगा जलसा निर्मल है अविराम है हर बाला देवी की प्रतिमा बच्चा बच्चा राम है जिसके सैनिक समर भूमी में गाया करते गीता है जहां खेत में हलके नीचे खेला करती सीता है जीवन का आदर्ष जहां पर परमेश्वर का धाम है हर बाला देवी की प्रतिमा बच्चा बच्चा राम है मृदपित्य चंदन अस्मिन देशे ग्रामो ग्रामह सिद्ध वनम यत्रच बाला देवी स्वरूपा बाला ह सर्वे श्री रामा भगवान श्री राम की जन्मस्तली पर भव दिव निर्माड हो रहे इस कार्यांजली का साक्षात दर्शन कर रहे हैं साक्षात अनुभूती कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कि किस तरीके से समय की शिला पर अमिट हस्ताक्षर के रूप में सदातन संस्कृती के इस दिव कीर्थि स्तंभ को स्थापित किया जा रहा है अगर देखे तो निश्षित तोर से यह ऐसा निर्माड है जो आधुनिक आयोध्या और आध्यात्मिक आयोध्या का संगम है जो कि चिर पुरातन और नित नूतन होती आयोध्या का संगम है जो कि हमारी वय्यानिकता और हमारी पौराडिकता हमारी धार्मिकता हमारे आध्यात्मिकता का समावेश है क्योंकि इस मंदर निर्माण में अनेक अनेक ऐसे वय्यानिक तत्यों और ऐसे वय्यानिक तक्नीकों का इस्तेमाल किया जा रहा है कि जिससे इस मंदिर को चिरस्थाई और काल के कपाल पर अमिठ साक्षर के रूप में स्थापित किया जा सके इस मंदिर के बारे में अगर बताए तो जहाँ इस सब्धान मंत्री हैं यह मंदिर का प्लिंथ है और इसके बाद पचीस मीटर दोनों तरफ दूर मंदिर के परकोटे का निर्मार होना है वो मंदिर का परकोटा मंदिर के गर्वगरी से पचीस मीटर दूर होगा और यह तकरीबन चारों तरफ होगा यह परकोटा और प्रदक्षिना मार्ग के रूप में इसे विक्सित किया जाएगा ये प्रदक्षिना बार्ग तकरीबन आठ सो मीटर का होगा आठ सो मीटर का ये मंदिर का परकोटा प्रदक्षिना मार्ग के रूप में होगा अब ही जहां प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जहां से नीचे उतर रहे हैं यहां पर सिंह द्वार की स्थापना की जाएगी और इसके बाद यह मंदिर तीन तलों में होगा भूतल प्रथम तल और दितिय तल में यह बनाया जाएगा और इस मंदिर निर्मार के अगर आयताकार परकोटे की बात करें तो इसके बाद इस मंदिर के आयताकार परकोटे के अंदर सीता मंदिर, सीता की रसोई, अनपूर्णा मंदिर, भगवती मंदिर, शिव मंदिर, गडेश मंदिर, हनुवान जी का मंदिर, हनुवान जी का मंदि गडेश जी का मंदिर इशान कोड में होगा, माता अनपूर्णा का मंदिर होगा और साथी साथ इस मंदिर में प्रवेश के लिए मुख्य जो अयुध्या का मुख्य मार्ग है, बिरला मंदिर से सुग्रिव किला और अमावा मंदिर होते हुए 100 फीट चोड़े और तकरीबन 7 170 मीटर लंबे इस प्रवेश द्वार और प्रवेश मार को बनाया जाएगा, जो कि सीधा मंदिर तक पहुचेगा, मंदिर परिसर इससे विशद होगा, मंदिर परिसर तकरीबन 60 एकल और ज्यादा क्षेतर में होगा, मंदिर परिसर मंदिर का जो मुख्य परकोटा का हिस्स पुनीत कारे में लगे हुए कर्मवीर और साथी साथ इस कारे में लगे हुए कारेदाई संस्था और शिरी राम जन्मुद्भूमिक्षेतर के पदाधिकारी निश्ची तोरच अगर इस मंदिर की बात करें तो मंदिर मुख्य मंदिर दस एकल क्षेतर में होगा और मंदिर परिसर साथ और एकल क्षेतर में होगा तक्रीबन सत्तर एकड़ क्षेत्र वी ये मंदिर विस्तारित होगा मंदिर पर कोटे के बाद जो मंदिर परिसर होगा उसमें तक्रीबन छे अन्य मंदिर बनाये जाएंगे वहाँ पर शेशनाग जी का मंदिर शेसनाक स्वरूप में भगवान लक्षमन का मंदिर होगा जटायू का समारक वहाँ पे होगा और इस समय देखें कि किस तरीके से प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी इस महायग्य में लगे हुए लोगों से वारतालाब कर रहे हैं प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी का ये विलक्षन स्वभाव है कि वो जहां भी इस तरीके के निर्माण कारे में लगे हुए व्यक्ति होते हैं उनसे उनके अनुभव पूछते हैं उनको प्रेरित करते हैं देख रहे हैं कि किस तरीके से नव युवक हमारे अभियांतरी की से जुड़े हुए नवजवान हमारे युवा इस पुनीत कारे को संपादित कर रहे हैं इस पुनीत कारे में अपना अंशदान कर रहे हैं और जब प्रेरणा जब इस तरीके का समवाद होता है जननायक द्वारा राश्टनायक द्वारा तो एक उर्जा का संचार होता है इस कारे में लगे हुए व्यक्तियों की इस कारे में लगे हुए युवाओं की इस कारे में लगे हुए अभियांतर की और इंजिनिरिंग से ज जैते की परमपरा है जो हमारी श्रमेयो जैते की श्रम को सम्मान करने की हमारी परमपरा है उसको निभा रहे हैं और साथी साथ उत्साहित कर रहे हैं उर्जस्वित कर रहे हैं उनके अनुभो साजह कर रहे हैं अपने अनुभो खुद उनको बता रहे हैं और ये जब इस तरी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी का जब वो किसी भी विशेस कारे में लगे हुए लोगों से चाहे वो इंजीनियर हो चाहे वो कर्मजीवी हो चाहे वो श्रमजीवी हो चाहे वो हमारे नवयुवक हो चाहे किसी बुनीत कारे में हमारे युवा हो उनसे समवाद करते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने समवाद किया मंदिर निर्मान में लगी कारेदाई संस्थाओं के नवयोकों से इंजीनियरों से अभियांतर की ख्षेतर से जुड़े हुए लोगों से और साथी साथ उन्हें प्रेरणा दी और ये प्रेरणा दायक छण होता है युवा साज़ा करके आगे का मुख्यरा मार्ग आगे की कारेशयली को प्रशस्त करते हैं और आगे के कार्यों को बेहतर करने की प्रेरणा देते हैं इस समय पुरदान मंतरी नरेंद्र मोदी श्री राम जन्म भूमी मंदिर खेतर के परिसर में हैं जहां पर दिव्व भव्व मंदिर का निरमाड हो रहा है और विलक्षन ख्षन है ये आज आयुद्या के लिए भी क्योंकि आयुद्या में भगवान श्री राम के जन्म स्थ प्रणता का शीर से बिंदु है आयुद्या जहां के रोम रोम में राम है जहां के कण कण में लक्षमण है जहां के जन्जन में भरत हैं तो साक्षात विग्णहारक शत्रुग्न भी यहां विराजमान है सर्यू की अविरल धारा युगो युगो से श्री राम के और ये द्रिश आप देख रहे हैं उस वक्त के जब प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने राम जन्म भूमी तीर्थ स्थल का दौरा किया बारीकी से निरिक्षन करते हुए प्रधान मंत्री और वहाँ पर जो लोग है उसे बाचीत करते हुए उसे समझते हुए प्रधान मंत्री ने गर्ब ग्रह का भी निरिक्षन किया प्रिद्धान मंत्री के उस समय के द्रिष्च जब प्रिदान मंतरी राम जन्म भूमी तीर्थ स्तल का निरिक्षन करेते हुसे पहले उन्होंने राम लला विराजमान का पूजन अरचन किया और उसके बाद गर्ब ग्रह में भी प्रिद्धान मंतरी वहांपर गये और वहाँ पर उनके साथ मुख्यमंत्री योगी आदितनात और राजजपाल भी मौजूद थे और मंदिर निर्मान से जुड़े तमाम लोग उनके साथ मौजूद प्रधान मंत्री ने पूरी परंपरा के अनुसार दर्शन किये उसके बाद निरीक्षन किया उस स्थल का नकेवल निरीक्षन किया प्रधान मंत्री ने वहाँ पर हो रहे कार्यों का जायजा लिया उन्हें समझा कि किस तरह से ये कार्य आगे बढ़ रहे हैं और ये दृष्य अपने आप में दिखाते हैं प्रधानमंत्री की श्रद्धा, भक्ति और जिजी विशा जिस तरह से इस पूरी प्रक्रिया में प्रधानमंत्री लगे रहे और उसके बाद संकल्प से सिद्धी का ये क्षान आया और लगातार जो है ये काम आगे बढ़ रहा है उसका स्वयम निरीक्षण करते हुए प्रधानमंत्री वहाँ पर बारीकियों को समझते हुए वहाँ पर जो तकनीकी है उसको समझते हुए जो आधुनिक वास्तु शिल्प है वो भी ऐसा बने जो युगो य युगों तक स्परनिय रहे का जा रहा है कि इस तरह की तकनीक का उप्योग किया जा रहा है जो किसी भी आपदा रोधी तकनीक से युक्त होगा तो अपने आप में